हम बाबा बाबा बोल रहें, लेकिन सामने मैं प्यार ही नहीं हो रहे हैं, जडरूर मेरे से गलतीय हुई हैं जब प्च्चा मम्मी के पास आता हैं, उसका शीर जब जुका होता हैं, मम्मी समझती हैं यह कुछ गलतीय करके आ रहा हैं इसी तरह योग में बैठते हैं मेरा शीर निचे हैं इसका मतलब कुछ गलतिय हुई है जो स्रीमत प्रमाद चलता उसका शीर टाइट रहता है बोज के कारण भी शीर निचे जुका रहता है इसलिए स्रीमत प्रमाद चलने की भीशम प्रति क्या लो सत्युक में जाने के बाबा नहीं कहा है कि अमरत उला उठो मुरली सुनने के लिए आओ तनमंधन से सेवा करो शुद्ध भोजन खाओ यह मिलता आपको इसलिए स्रीमत प्रमाद चलना जरूरी है यहां तो कोई बाबा बड़ी बाते नहीं बोल रहे हैं नारियल ले के आओ मेरे पाउ दुलाई करके आओ आज भगत कितना क्या-क्या करते हैं इसलिए स्रीमत प्रमाद चलने की भीशम प्रतिग्या लेने की जरूत हैं और जितना स्रीमत प्रमाद चलेंगे उतना हमारा योग लगेगा ठीक हैं? ये दो धारना बताई तो और आगे की धारना फिर हम तोड़ा सा दस मिनिट योग करके फिर बाद में सुनेंगे ठीक हैं?